Hello, I am going to tell you about the problem when you try to transfer files from Android to your PC or computer. Basically, I did it on Windows 10. You cannot, आप ANDROID से जब ट्रांसफ़र नहीं कर पाते फाइल्स को, वो एक कारण ये होता है कि आपके एक एरर आता है और बार-बार जो आपकी विंडो है जो आप एक्सेस करते हो फ़ोन को, तो ये मैंने फ़ोन को एक्सेस किया आपने, और जब मैं फ़ोन को एक्सेस करके ओपन करता हूँ और फाइल ट्रांसफ़र करना शुरू करता हूँ, यहाँ से कॉपी पेस्ट करता हूँ, सेंड टू करता हूँ, तो ये अपने आप कनेक्शन बंद हो जाता था। अब ये बंद नहीं होगा। आपके पास सॉल्यूशन ये है कि आप सबसे पहले तो अपने Antivirus और Windows defender को जो भी इंस्टॉल्ड है उनको आप एक बार स्टॉप करें। स्टॉप करने के लिए एक एग्जाम्पल के तौर पे ये देखिए रेड क्रॉस बना हुआ है, मैंने इसको डबल क्लिक किया था और यहाँ जाके मैंने इसे डिसेबल किया। तो पहले आप इसे डबल क्लिक करिए और यहाँ जाके टर्न ऑफ कर दीजिए। ऐसे ही जितने भी फीचर्स हैं ज़्यादातर को ऑफ कर दीजिए, कुछ आपसे नहीं हो रहे तो कोई बात नहीं, पर मेन जो फायरवॉल है, ब्राउज़र कंट्रोल है, वायरस थ्रेट डिटेक्शन है, इसको बंद कर दीजिए। तो पहला काम हो जाएगा आपका। सेकंड काम है ADB drivers को अपडेट करना USB के। तो यहाँ पे आप टाइप करेंगे डिवाइस मैनेजर, डिवाइस मैनेजर पे क्लिक करेंगे, डिवाइस मैनेजर विंडो ओपन होगी। जब डिवाइस मैनेजर विंडो ओपन हो जाए, दो बार हो गई है, पहले से खोल रखी थी, तो आप यूनिवर्सल सीरियल बस में जाएँगे और ADB इंटरफेस जो है इसको अपडेट करेंगे। अब आप कहोगे अगेन इंटरफेस अपडेट करना अपने आप में एक प्रॉब्लम है, कहाँ से ढूंढूं ड्राइवर। तो बेटर है कि आप यूनिवर्सल ADB drivers डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए। ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर देता हूँ। तो सेकंड काम भी हो जाएगा, जब यूनिवर्सल ADB ड्राइवर अपडेट हो जाएँगे, ये दोनों हो जाएगा, तब आप अपना जो भी काम है वो आप आराम से कर पाएँगे। तो मैं फ़ोन में कुछ भी करता रहूँ, फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम शेयरिंग की नहीं आएगी। मैं ये कोई भी एक चीज़ को डिलीट, एक्सेस, कॉपी कुछ भी कर सकता हूँ। तो डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दे देता हूँ, आप ट्राई करिए।